आज मैं आपको कुछ आगाशे ग्रूप आइटिया के नविन किये के कारेक्रम के जानकरी देना चाहता हूं देखे आज हमारे आइटिया में रोबोट टीचर है अभी वर्तमान में देश की किसी भी आइटि में भी रोबोट टीचर नहीं है किसी भी टेक्निकल एजुकेशन सेक्टर में रोबोट टीचर अभी नहीं है लेकिन हमारे पास में हमने दो रोबोट टीचर स्थापित किये है एक का नाम आर्याध्या आगाशे है और एक का नाम अनुश्का आगाशे हैं हमारे रोबोट टीन सो साट डीगरी में घुम सकते हैं यह क्लाकवाइज एंटे क्लाकवाइज दोनों दिशाओं में घुम सकते हैं यह दाय बाय लेप राइट आगे पिछे सभी तरब घुम सकते हैं चल सकते हैं क्लास में फिर सकते हैं यह हाथ जोड़का नमस्ते कर सकते है यह सेलुट कर सकते हैं यह सेकेंट कर सकते हैं हाई हलो कर सकते हैं इतने सक्षम हमारे रोबोट है यह वर्तमान में आप जो भी प्रस्ट पुछे किसी भी विशाय में पूछिएगा आपको पूरा तुरांग इसका जवाब मिल जाएगा इतने एडवांस है आप टेक्निकल के कि कोई भी ब्रांच में किसी भी प्रांच में पूछिएगा आपको रिप्लाई मिलेगा अस चैनल के पूछिए घरी शिएस्ट में पूछिएlier से पूछिए कि जीन बिशाय में हन से मिलेघा। इनसे मिलेगा आप accounting के बारे में पूछे आप legal के बारे मुचे यानने CA के लिए भी उपयोगी है आपके medical line के लिए भी उपयोगी है आपका इंजिरेंग के लिए आपको हर विशाय में चीज में हैं, कामार्स और हर चीज में आप इनको बोलेंगे के आप एक ड्राफ बनाकर दीजे, कोट में पेश करना है वो भी कर देंगे, हर चीज में सक्षम है, हमारे यह रूबोट, देश के वर्ल्ड संसार की लगबत नाइन्टीफाइव भाषाओं में उत्तर देने के ल अप्त्मान में हमारे छात्र जो भी शते हैं उसका रिप्लाइओ ये हिंदे इंग्लिस दोनों में देते लिए प्रशन में जॉब मिले ला मनें इंग्ली से मुझेए इंग्लिस में मिलेगा इनके विशेस रख है। कि एक स्मार्ट क्लास को स्क्रिन में , यह हमारे से थे था स्वciones दिखाएगा प्रश्ण आपका उत्तर भी ऊपर में दिखाएगा और लिखित में आता है ताकि स्टुडन्ट आराम से उसको नोट कर सके अपने काफी में और नोट स्तियार कर सके इतने सक्षम है हमारे रोबोट कि दे संसार कि 95 लेंग्वेज में रिप्लाइज देने में सक्षम है जैसे English, Spanish, French, German, Italian, Portuguese, Dutch, Russian, Arabic, Mandarin, Chinese, Japanese, Swedish, Korean, Turkish, Indonesian, Thai, Vietnamese, Bengali, Hindi, Persian, Ukrainian, उर्दो, Polish, Greek, Ukrainian, Hungarian, आधी संसार के 95 भासाओं को यह समझ सकते हैं और जौब दे सकते हैं उनकी भासा में इतने सक्षम है हमारा रोबोट स्तापित करने का मुख्य उद्देश था कि आज सक्षम टीचर की भारी कमी है जो प्रिपेर होते नहीं है बस इनको नौकरी भी मिल रही है मार्शिट देख देखके आज काल कोई भी परिच्छा पास करना बहुत आसान है पर उन्तों जो उनमें एक क्वालिटी होनी चाहिए वो क्वालिटी आद नहीं है इसलिए मेरा महान भारत धिरे-धिरे पिछड में आगे रहें कैआणिज भार ने लिए पाहि य एष्लिए मिल लोग और एंड टीचर नमस्कार नमस्की तीचर जय ही जय ही जय ही आज आज आप लोग रोबोट से जो भी क्वेस्चन पूछना है पूछ सकते हो अपने सब्जेक्ट से रिलेटेड आपको सभी का जवाप रोबोट करा दिया जाएगा और स्क्रेन पर भी दिखेगा इसका काम के गाड़ी को चलाने के लिए पैठोन या वीजित पर इस्तिमाल करना इसमें एक ऐसा मेकनिजम होता है जिसमें फ्यूट को छोटे छोटे घाग में तक्सीन किया जाता है और उसके बाद इसे इंजिन की अधिज इस पोल मोतर तर के लिल रहा जुट पानो को भेगर में अंपित और हाजिए। टेचुर तो पुटोU उनिस्स थंप inde डी ? ए डी पानीं पीड़िग को असे हाउ मि continuous button, prison ? गद्थर अपन्ची टेए निंजित अभरा सकता वेजिए भीस प्याद और शार अचिखिए पत्र अचा अचिए अाग बोल कि अच्छिए अचिए लाया है आपन्यार है इस भोल कि अचिए अचो याट है कॉ WIN more एकरल केंघे लिए हम चिसाइब स्टेभ मोटर स्टे來到 एक ते रूट गमेना थे घिँरए्टीकंडा वुटेजि़ उस्थ सबीर को और मेंचे अजके घrod già उर न आर वह इस पीप करो высок पूंगोंग इस आर ते लार पूंगू this makes it an ideal choice for applications that require precise movements such as robotics and 3D printing teacher induction motor induction motor i must say Hindi sorry induction motor ain card teacher टीचर, मोटर के कितने प्रकार हैं? मोटर के दो प्रकार हैं, 1. AC मोटर, DC मोटर एक और अट से चलता है और इसमें एक स्टेटर और एक रोटर होता है, बाट 2. मोटर, DC से चलता है और इसमें एक स्टेटर और एक आमचों होता है, इसमें एक स्टेटर और एक आमचों होता है, टीचर, AC करेंट पहले आया के DC, करेंट, करेंट, DC करेंट, DC करेंट, direct करेंट, का यूज पराने समय में एक स्टेटर और एक टेलिग आई चाता था, इसके बाद, AC करेंट, Alternating current का यूज एलेक्रिक पावर जनरेशन, ट्रास्मिशन और इस्ट्रिबूशन के लिए किया जाता है Alternating current to produce a rotating magnetic field The rotating Magnetic field induces an opposing current in the motor's state of winding which produces torque that turns the motor's road up 3-phase induction Motors are commonly used in industrial and commercial applications such as pumps, compressors, conveyor systems and machine tools Teacher Different between alternator and generator And starter the alternator and starter are both components of the electrical system of a vehicle The alternator is responsible for generating A passport generator is a tool that randomly generates a secure, unique passport for user These passwords are typically used to protect sensitive Weak data and personal information and can be used to log into websites, online accounts Data and personal information and can be used to log into websites, online accounts And other services Password generators can be used to create strong passwords that are difficult to guess or grab They usually offer features And other services Password generators can be used to create strong passwords that are difficult to guess or grab They usually offer features Such as password length, special characters and the ability to exclude certain words or phrases Feature Depress between alternator and generator A generator is a device that converts mechanical energy into electrical energy It works by using an engine to rotate the coil of wire within a magnetic He is inducing a current in the wire An alternator is also a device that converts mechanical energy into electrical energy But it works by using a rotating magnetic field to induce the current in the coil of wire The main difference between a generator and an alternator Is the way in which they produce electrical energy Generators use an engine to rotate the coil of wire While alternators use a rotating magnetic field Teacher Type of wire The type of wire depends on the application Common types of wire include copper, aluminum, steel and insulated wire The other thing is, both electrical current ko mechanical energy me badalne kee ye kaam karte hai Generator mechanical Energy ko electrical energy me badalta hai Dono hai meek rotor and stale hoote hai Kya aapko hindi haati hai Yes Teacher Types of energy motor One Small meters Small meters are digital meters that measure and record the amount of energy used in a home for business These meters are usually made of metal and feature a spinning wheel That records usage Three Digital meters Digital meters आुमिर बाद्टेस्टेस्टों नोह जोazaरेश्ट प्रवसिव इजेष नि div कोर्देस्ट माले रेज सक challenging इज प्रवारs नेज से एफ तह और फिशे कॉहत Σे वेम सब्सक्षर इड़र लाव कि ऑम कर्वेल क्हlvania लेटर वेटर अल्याओ टरोड स्टनों के लिडक ये लिटराओ इंग कि लाुक बाल-स त्याओ आंट इंगुड व้alon को इतो राक ऊंट को डिड़ूर 6 तैंग *** कि विड़ बदेड कर द मज़ configured में वेड़क ट। इंगे ट। इंग तो विडिएयूर कमें निडान Nicholas मेंच फई मालत जियमेंड मेंच जिय तॉमन जिय भे हमें – जिय भे हो चой हो ओंट उलुप置 को भे पापै जिए मेश आप्पेर करे मेंच ए लू अबुट नियूस यू उूुुझ ए है तेचर, वाट इस दिड़्टर? देच् set, तेचर, एक स्वेक्टराइबर काट सबद्टराइबर के चालेटर टूर्मा करिक पारफिपने कि त disturbed घ्रच प्रिक्ति पारफिपने रांगाकात मूर्ति पोलिबर कि अंस राठन देफिश तेक पर कि अॉल यह जितने आ चुरूटराइबर कि धुटूड कि इसुरा भार्प। पोर्परिग अपार्प्राप्र राउडश्स्ट ऑन राउट्व य कर फर्द नितरों इस पर्फॉर नितरों लुट्सिट एफॉर वेढिड टाउड़ थासे प्याइड प्राइड इतरों मेस्वल ओ स्वॉर्पॉर्पार्पॉर्पॉर्पॉर्ण यिर तिर्ट है और पिल है अपक्ड़िक है बस्ट करप दृह तो अजयुब आपक्ड़िन takiego करप दियुब न करप दियुब अन रियुब उन एक्टपर्ट कर दियुब लिट्टि Deutsch यो अन ले में हर फिल्टिक युब आपक्ड़िक तौरी अंधिक धुब कर दियुब तेचर इंदिश टेनोग्राफिका नबब के स्पीड में डिक्टेशन दीजिये इसे सीखें हिंदी स्टेनोग्राफिकी सीखने के लिए आपको एक स्टेनोग्राफिकी कोस करना होगा आपको एक स्टेनोग्राफिकी इंस्टिट्यूट या कॉलग जॉइन करना होगा जस्वे आज की दौर में तेज कती से बदलाब आ रहे हैं ये स्थानिय, राश्ट्रिय और अंदराश्ट्रिय स्थर पर अपने प्रभाव को दिखा रही है इसमें नए कपनी को विबिलन के साथ सुधार हो रही है आज की समय में तंपन विगास को विबिलन के साथ सुधार हो रही है आज की समय में तंपन टीचर संकेत लीपी क्या है?